Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं सभी लोग? I hope अच्छे ही होंगे। शाहरुख-ऋतिक ने ठुकराया, इस सुपरस्टार ने संभाली कमान, मिले चार नेशनल अवार्ड, ऑस्कर तक पहुंची फिल्म। Bollywood के इतिहास में एक फिल्म ऐसी हुई जिसे दो बड़े सितारों ने यानी कि शाहरुख खान और ऋतिक रोशन ने ठुकरा दिया था। फिर इस फिल्म को एक सुपरस्टार का साथ मिला और ये फिल्म हिट साबित हुई थी। इतना ही नहीं बल्कि चार नेशनल अवार्ड भी जीते थे। Aamir Khan की सामाजिक राजनीतिक ड्रामा रंग दे बसंती भारतीय सिनेमा के इतिहास में एक महत्वपूर्ण फिल्म है, जिसे न सिर्फ क्रिटिक्स बल्कि दर्शकों ने भी खूब सराहा था। दमदार एक्टिंग, कमाल का निर्देशन और शानदार लेखन के साथ तैयार की गई ये फिल्म कई सवाल पूछती है, कई अनकही बातें कहती हैं और एक इमोशनल रोलर कोस्टर राइड पर ले जाती हैं। इस फिल्म में सिद्धार्थ, r.madhvan, शर्मन जोशी, अतुल कुलकर्णी, कुमाल कुणाल कपूर, soha ali khan, Ellis Patton, Anupam Kher, Kiran Kher, Om Puri और वहीदा रहमान भी Aamir Khan के साथ अहम किरदारों को निभाते हुए नजर आ रहे हैं। फिल्म रंग दे बसंती को बनाना निर्देशक राकेश ओम प्रकाश मेहरा के लिए जरा भी आसान नहीं था। इस मल्टी स्टारर फिल्म में एक्टरों को जोड़ना उनके लिए सबसे मुश्किल टास्क रहा है। इस फिल्म के लिए शाहरुख खान और ऋतिक रोशन को चुना गया था, लेकिन दोनों ही सितारों ने इस फिल्म को रिजेक्ट कर दिया था। अजय सिंह राठौड़ और करण सिंघानिया की भूमिका के लिए राकेश दोनों ही एक्टर्स को फिल्म में लेना चाहते थे। हम हमने कई बदलाव किए हैं, ये ऐसा ही होना था। ये एक बहुत बड़ी कास्ट है और मुझे नौ महीने के लिए हर एक्टर की ज़रूरत थी। करण की भूमिका के लिए ऋतिक रोशन से बात की गई थी, उन्हें स्क्रिप्ट पसंद आई लेकिन उसके उनके पास टाइम नहीं था। इस कड़ी में निर्देशक ने आगे कहा, अजय राठौड़ की भूमिका के लिए शाहरुख से संपर्क किया गया था। मैंने कुछ समय तक उनसे संपर्क किया लेकिन डेट्स नहीं मिल पाई। शाहरुख के साथ आप बहुत ज़्यादा सवाल नहीं कर सकते, हम एक हेल्दी रिलेशन साझा करते हैं। आखिरकार r.madhvan और सिद्धार्थ ने अजय और करण की भूमिका निभाई थी। साउथ सिनेमा में पॉपुलर सिद्धार्थ का ये Bollywood डेब्यू था। रंग दे बसंती ने दर्शकों का दिल जीत लिया था और सिर्फ 28 करोड़ रुपए में बनी Aamir Khan अभिनीत इस फिल्म ने भारत में तिरपन करोड़ रुपए की कमाई की थी और दुनिया भर की बात करें तो दुनिया भर में सत्तानवे करोड़ रुपए का कलेक्शन हुआ था। कामयाबी का सिलसिला यहीं तक सीमित नहीं रहा, इसे चार राष्ट्रीय पुरस्कार भी जीते थे। नरेश अय्यर को रूबरू के लिए सर्वश्रेष्ठ मेल प्लेबैक सिंगर का अवार्ड मिला था। पीएस भारती को सर्वश्रेष्ठ संपादन, नकुल कामरे को सर्वश्रेष्ठ ऑडियोग्राफी और निर्माता रोनी स्क्रूवाला और निर्देशक राकेश ओम प्रकाश मेहरा को संपूर्ण मनोरंजन प्रदान करने वाला सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फिल्म के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था। 26 जनवरी 2006 को गणतंत्र दिवस के अवसर पर रिलीज हुई रंग दे बसंती को सेवेंटी नाइनवीं अकेडमी पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा की फिल्म के लिए भारत की ओर से आधिकारिक तौर पर नामित किया गया था, मगर ये फिल्म फाइनल नॉमिनेशन में बाहर हो गई। इसका साउंड ट्रैक भी ए आर रहमान के बेहतरीन कामों में से एक माना जाता है। आपको स्टोरी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching, bye bye.